दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, जो किसी भी इंवेश्टर के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टिन टॉपिक कोड़ता है, वो है हमारा आज की वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है आखेर क्या करना होता है, मेरा ऐसा मानना है कि हर इंसान अपने दिन चरिया में 2-4-10 बार fundamental analysis जरूर करता है, क्योंकि fundamental analysis ऐसे करता है कि हर किसी के दिन चरिया में कुछ ने कुछ चीजें उसके life में होती है या उसको कुछ खरीद नहोता है, या कोई decision लेना होता है, तो definitely वो कोई decision लेना है, तो उसके pros and cons को has सबसे पहले हम क्या करते हैं सबसे पहले हम यह डिसाइड करते हैं कि हमें सूज लेना है तो किस टाइक पर सूज लेना है करते हैं कि उसके अलगे क्वे ब्राइंड का लेना है जो ब्रांड हम काफी टाम से यूज कर रहे हैं उसी ब्रांड में लेना है या उसमें कुछ प्राउब्लम आ रही है तो अब स्क्रय व्यूसरी ब्रांड की तरफ जाएंगे। उसका देखेंगे फाइद हैं और नुफसा क्या है मान लिजे मुझे सूज थाउजन रूपीज के लिए लेकिन वो जो ब्रैंड है या जिस के लिए हम सोच रहे हैं वो हमारा बजट में नहीं आ रहा है तो उससे related हम एक comparative analysis करते हैं कि सिमिलरली मान लिजे कि आपको कोई घरी लेना है या के हैं लो कलिटी उसकी सई है इसकी रोड कनेक्टिवीटी कैसा है वहां जो लोग रह रहे हैं वह क्या हमारे इंवार्मेंट के हिसाब से उसचुट करते हैं वहांका लिविंग इंवार्मेंट कैसा है तो इंसाइड तोपिकों को हम proper analysis करते हैं तब जाके conclusion पर पहुंचते हैं और हम इस चीज़ को करते हैं Similarly, अगर हम कोई भी stock में invest करना चाहते हैं तो investment जो होता है वो आप थोड़ा लंबे नजरिया के लिए ही सूचते हैं इनवेस्मेंट और ट्रेडिंग में यही फार्ख है ट्रेडिंग में क्या होता है कि price movement को देखे हम इसे भी stock को trade करते हैं जबकि अगर आप investment करने जा रहे हैं तो at least six month या one year या two year कभी कभी long term के investment होते हैं तो हमारा जो भी investment का जो प्लान है उसके according ही हम उसको analyze करते हैं तो इन सारे टॉपिकों को एक overview में analyze करने को ही हम fundamental analysis करते हैं fundamental analysis में हम उस company या उस stock का पूरा fundamental analysis करते हैं कि अब fundamental analysis के bottom to top, top to bottom तो process होते हैं जिसमें हम पहले यह decide करते हैं कि हमें पसंद क्या है उसके बाद बाखी उसकी industry उसका sector क्या होगा overall economic में कैसा perform करने वाला है उस region या उस countrys का उसरा यह होता है कि पहले हम industries को decide करते हैं कि कौन सी industry में इन्वेस्ट करना है इसका आने वाला समय जो है future जो है ताफी bright होने वाला है उसके बाद हम उस sector को इंडस्ट्री के बाद हम उस sector को देखते हैं कि क्या हम यह sector में इन्वेस्ट करना है उसके बाद हम इंडस्ट्री में जाते हैं और उसके बाद हम specific company की बाद करते हैं तो यह सारे चीज़ों को जब हम analyze करते हैं तो उसको हम fundamental analysis कहते हैं तो चलिए इस video को हम start करते हैं और detail में discuss करेंगे कि क्या होता है कि fundamental analysis और कैसे हमें fundamental analysis करना चाहिए किसी भी stock में invest करने से पहले तो नमस्कार दोस्तों मैं हूं निलाम बुजपांडे आप देख रहे हैं PVB invested YouTube channel तो आज ऐसा कि हमने discuss किया आज का हमारा topic है fundamental analysis में क्या क्या करना होता है कैसे हम कर सकते हैं किसी भी stock of fundamental analysis वह हम देखते हैं तो माल लिजे कि कोई भी brand या तो आपको पहले यह decide करना है कि आपको कौन से stock में लेना है जाना है कि sector में जाना है इंडस्ट्री में जाना है सबसे पहले overall industry की बात करें तो यह सारी चीजें हम देखेंगे तो जैसा कि हम कोई भी decision चीज लेते हैं या कोई भी मान लिजे किसी खिलाडी को ही हम पसंद करते हैं मान लिजे हमारा विराट कोली को इतना reliable player क्यों मानते हैं क्योंकि हम देखते हैं उसके past data में उसके past performance को देखके हम यह decide करते हैं कि यह बंदा का जो past performance है उसका average क्या है उसका strike rate क्या है उसमें कितने match खेले हैं और हर match में average क्या रहा है उसके हिसाब से हमारी एक उम्मीद होती है कि इस match में वह एक अच्छा performance दे सकता है उसके previous form कैसे रहे हैं तो इन ही चाहिए चीजों को जो हम एक stock के form में जब हम analyze करते हैं तो उसी को हम fundamental analysis कहते हैं तो fundamental analysis इसलिए भी important है कि किसी भी stock में जब आप enter करते हैं तो आपका नजरिया थोड़ा लंबा होता है और आप एक अच्छे return के लिए करते हैं यह नहीं कि हमें 10 दिन के लिए 15 दिन के लिए और 5-10% का हमें profit मिला और हम profit book करके निकल गया उस case में हमें बहुत जादा dependency fundamental analysis की नहीं होती लेकिन जब आप किसी भी company में long term के लिए जाते हैं तो आपको यह सारी चीजे analyze करना इसलिए भी होता है क्या पता उस company का management कैसा है उस company का performance कैसा होने रहा है पिछले सालों में उसमें जो बात कही है उसको क्या फुल्फिल कर पाया है वो नहीं पास्त में उसके कोई legal compliance का issue नहीं है वो जो भी ethics and होते हैं उस चीज को फुल्फिल करता है या नहीं करता है तो इन सारी चीजों को हम जब analyze करते हैं तो हमें यह decision लेने में आसानी मिलती है उसके हिसाब से जितना अच्छा हम fundamental analysis करेंगे उतना ही accurate हमारा decision हो वो इस हिसाब से देखा जाए क्योंकि आज के समय में किसी को study का आदत नहीं है वो फटा-फट share market में आता है वो सोचता है कि वो बस फटा-फट double triple करके पैसा बहुत बढ़ा इस चक्कर में ही पिछले कुछ सालों में लवर लाग करोड फीचर और ऑप्शन में लोगों ने लोगों ने लाग करोड पेकर लॉस जो छोटे इंवेस्टर थे फैनोस में वो लॉस कर चुकी जो काफी दुख देता है एक analyst के तौर पर की नहीं नहीं लोग आते हैं और कि इसके बातों में आके वो फच जाते हैं या वो अपने grid के कारण फच जाते हैं और कम सामल जाता है क्योंकि आपका वो hard-earn money इसको आप वही इंवेस्ट करें जो अब इसमें share market की कोई गलती नहीं अगर देखा ले क्योंकि अगर share market की गलती होती तो लगवाद पिछले चा आप बहुत जल्दी excited करने वाली न्यूज पर या किसी भी चीज़ को आपको एक conscious और form decision लेने के लिए fundamental analysis का इंपोर्टन चीज़ बहुत है अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को subscribe ने किया है और अगर हमारा analysis आपको अच्छा लगता है तो subscribe जरू कीजिए और motivate कीजिए मुझे और comment भी कीजिए ताकि मुझे feedback मिलता रहे है like कीजिए और अपने लोगों को हो सकता है तो चलिए देखते हैं कि हम कैसे fundamental analysis कर सकत तो one by one हम decide थोड़ा video लंबा हो सकता है but please bear me और last तक journal बने रहे हैं और देखे कि कैसे कुछ-कुछ एक टॉपिक एक वीडियो में हम सारे topic को detail में cover नहीं कर पाएंगे इस वीडियो में मैं कोसिस करूँगा कुछ important points को discuss करूँ ताकि अगर आप लोगों ने अच्छा response किया तो मैं एक point को detail में भी आप लोगों के लिए वीडियो बना कर रहा होंगा जिससे आप लोगो खुद से अपना decision ले सके तो चलिए देखते हैं पहला हमारा fundamental analysis का होता है उसमें जैसा कि हमने पहले भी अभी डिसकर्स हिया कि economic analysis करना जरूँगी है जैसे बहुत सारे लोग हो supportive है या नहीं अमान लीजे इंडिया की बात में तो क्या पहले हमें यह analyze करना होगा कि क्या कि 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 कंट्री में हम invest करने जा रहा है उसका economic क्या है क्या वो डाउन की तरफ जा रहा है या future उसका अच्छा है वो अपोटेंड में है तो अगर मैं भारत की बात करना हूं तो भा अच्छे इंवेस्ट्मेंट के लिए प्रोपर कंडिशन प्रवाइड करना है दूसरा इंडस्ट्री अनालेसिस अब मालीजे भारत ही है इसमें बहुत सारे ऐसे सेक्टर है जो इतने हाइक पे आ चुके हैं या बहुत सारे से इंडस्ट्री हैं जो इनका future आने वाले समय में साहिर उतना अच्छा ना हो जैसे पोल्ड इंडस्ट्री हो गया और फ्यूल में जो है फॉसिल फ्यूल पेक्ट्रोरियम और इन सब चिज़ों का तो अगर आप 10 साल बाद इनके future को देखें तो धीर धीरे यह डाउन की तरफ जा रहे हैं क्योंकि दुनिया अब renewable energy की तरफ जा रही है तो उस से साथ से देखा रहा है तो कौन से सेक्टर का future bright होने वाला है तो वह हमारा renewable energy सेमी कंड़क्टर टेक्नोलोजी से इतनी भी कंपनिया है उनका future bright है फार्मा है उनकी चाहे आदमी कुछ भी हो medicine जरूरी हो बिमार पड़े गाई और आजकल तो और भी बिमारिया हो अगी है इंड़िसिंग किया हो सकता होने वाले infrastructure development में भारत में अभी काफी कुछ opportunities आने वाले समय में दिखता है तो industry analysis कर लिया उसके बाद form analysis में क्या होता है कि आप individual कि कंपनी का analysis करेंगे अब कंपनी का analysis किस तरीके से कर सकते हैं में चीज होई है यह सारी चीज है economic काफी high level पर हो गया उसके बाद industry analysis में आप industry का कौन कौन से इंड़स्ट्री में growth दिखता है आप उस चीज को करेंगे उसके बाद individual company जैसे मान लिजे टाटा ग्रूप है तो टाटा ग्रूप के पास लगव 40 से ज्यादा कंपनिया है जो उसकी है उसके साथ उसके associate कंपनिया तो बहुत सारी है अब आप टाटा के कौन सी कंपनिया जैसे मान लिजे आने वाले समय में टाटा पावर जो renewable energy के सेक्टर में एक अच्छा काम कर रही है वह इवी टाटा मोटर्स इवी सेक्टर में काम कर दिए हलागि टाटा मोटर्स का जो है अभी पेटोलियम और से पिक्टे भी काम है बट आने वाला समय जो वह समय को पहले ही आपके अनलीसिस करके वह renewable energy और एवी के तरफ जा रही है तो वह भी एक अच्छा है का रिकमेंडेशन नहीं है इस वीडियो इस वीडियो एजुकेशनल परवस से बनाया जा रहा है तो हिसाब से हम पहले फॉर्म के फ्यूचर को एनलाइज करते हैं इसके बाद आता है वैल्यवेशन जिस भी स्टॉक या फॉर्म की कंपनी की बात करें उस उसका अंग नक्सान नहीं और तो आपको नुक्सान नहीं होगा लेकिन वह आपको यह पोदोशन ही ब्यूफिट कंपनी आहीं नहीं दे स्टॉपक वहाँ से उसको बढ़ना काफी चैलेंजिंगaton हो या फिर वह एक साइड वेज में चली जाती है और फिर कुछ कुछ मतलब वो लंबा टाइम लेगी अगर आप किसी भी एच्छे स्टॉप में अगर लो रेट पे मिल रहा है उसमें जब आप इंटर करते हैं तो आप आपको जो ग्रोथ के चांसे मुल्टिप्लायर हो ज्यादा हो जाते है है उसके बाद क्रोफ अब ठीक हेव पुंपनी का वैलुवैसं एच्छा है उसका da अच्छ यूछर अच्छा हिए लेकिं अपनी के लिव खेल कीव जो के लिए निक करना की काफ ीम प१न बात हो थोती है उसके बाद ग्रोथ स्टोरी अगर अच्छी ए तब ही हम उस्टॉक में एंट्री करें अब तीसरी चीज इसमें यह आती है प्रोफिटेबिलिटी आधा कंपनी का सेक्टर अच्छा है कंपनी एच्छी है क्रोथ भी अच्छा है बट वह कंपनी क्या प्रॉफिट जनरीट कर पता चला ग्रोथ तो अच्छा है काज लेकर कर रहे है या जितना कमाई है उससे ज्यादा उस कंपनी के लिए खर्च है तो उस चीज़ को भी एनलाइज करना काफ़ इंपोर्टेंट चीज़ होता है उसके बाद पे उसमें उस कंपनी पे कोई ड्यूज हैं किसी तरीके का चाहिवेज के बाद आता है कि इस time करने के बाद कशचा है कि इस कंपनी का मैनेज्मेंट कैसा है तो कोई फ्यूचर वीजन है या नहीं है तो इन सारी चीज़ों को एनलाइज करना काफी होता है तो यह था फंडामेंटल का काफी हाई लेवल का अनलेसिस आप लोगों को यह वीडियो कैसा लागा कमेंट बॉक्स में जरू बताईगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तक तक के ल कर दोलने को टुम कर दोलने कि लंगा मिलते हैं वीडियो तो उखंगा मिलते हैं ने समय कहता Хजी जर करें उलने को यिर भोगों को ब praाल सेखते हैं 5215